देखिए root 3 को अगर हमें निकालना हो तो इस बार हम लोग एक इकाई बराबर, जैसे एक इकाई बराबर हमको मानना होगा तो इसमें इस बार हम लोग एक इकाई बराबर दो सेंटीमीटर ले लेते हैं, क्योंकि यहाँ पे बहुत छोटा हो जाता है, आपने देखा ऊपर, ठीक है। चलिए एक इकाई बराबर दो सेंटीमीटर ले लिया। अब हमें एक इस प्रकार से रेखा खींच लिया, ठीक है। अब हमें देखिए पहले एक इकाई लेना है, चूँकि हमें root 3 को रिप्रेजेंट करा, अभी हमने root 2 को जिस प्रकार से रिप्रेजेंट करा उसी प्रकार से root 3 को रिप्रेजेंट करना है। तो root 3 को तो सबसे पहले हमें यहाँ पर एक इकाई बराबर दो सेंटीमीटर लिया, तो चलिए हम लोग सबसे पहले यहाँ पर जीरो रहेगा, यहाँ पर एक सेंटीमीटर, क्योंकि एक इकाई बराबर दो सेंटीमीटर, दो सेंटीमीटर ये रहा, दो सेंटीमीटर एक इकाई, तो यहाँ पर रहा एक इकाई, ठीक है। तो यहाँ पर है एक इकाई, यहाँ पे इसका नाम देंगे ओ, इसका नाम दे देंगे हम लोग ए, ठीक है। और यहाँ से यहाँ जो होगा एक इकाई है ये, ठीक है। दो सेंटीमीटर बराबर हमने इस बार एक इकाई माना है, ठीक है, उस समय एक ही सेंटीमीटर था। तो अभी ये हो गया एक इकाई। उसके बाद हम लोग को यहाँ पर एक, एक इकाई और हमें रिप्रेजेंट करना होगा, ठीक है, इस प्रकार से। तो इस प्रकार से हम लोग यहाँ पर लंब एक खींचना होगा। तो यहाँ पर देखिए इधर होता है यहाँ पे, तो इस प्रकार से हम लोग एक लंब खींच देंगे, नब्बे डिग्री या तो कोण भी बना के आप खींच सकते हैं। तो इस प्रकार से हम लोग यहाँ पर खींचते हैं, ठीक है। अब ये हो गया। तो अब सिंपल क्या है कि इसकी जो जितना लंबाई है ना, इसका जितना लंबाई है, यहाँ पर देखिए एक इकाई इतना है, तो एक इकाई इधर इतना है, तो इधर भी, इधर भी उतना ही रहेगा, ठीक है। तो एक इकाई इधर हम लोग इस प्रकार से काट लेंगे, यहाँ पर बिंदु रखेंगे यहाँ पे, और इस प्रकार से हमने काट लिया। अब ये जो बिंदु मिला यहाँ पर, इसका नाम दे देंगे बी। उसी प्रकार से जैसे हमने root 2 को पहले बनाया, तो root 3 को रिप्रेजेंट करने के लिए हमें root 2 यहाँ पर चाहिए होगा। और इसी प्रकार से root four, root five, root six, root seven और रूट जितना भी हो उसको हम लोग रिप्रेजेंट कर सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए एक इकाई ये भी है, एक इकाई ये भी है, ठीक है, दोनों। अब पाइथागोरस प्रमेय के अनुसार ये हो जाएगा root 2, ठीक है, ये हो जाएगा root 2, और इतनी लंबाई root 2 है तो हम लोग बताया इस प्रकार से इतना यहाँ पे प्रकार का, यहाँ पे पेंसिल का इस प्रकार से मिलाएंगे तो यहाँ पे root 2 आ जाएगा, ठीक है, root 2 तो आ गया, लेकिन अभी हमें root 3 रिप्रेजेंट करना है। तो यहाँ पर हमें लंब एक इकाई फिर से लेना होगा, ठीक है, तो एक यहाँ पर लंबवत लेना होगा। तो यहाँ से देख लेते हैं कि, कि कहाँ पे आएगा। तो इस प्रकार से हम लोग यहाँ पर देखें तो इधर रहेगा कुछ, ठीक है, यहाँ पे रहेगा नब्बे डिग्री। तो अब एक इकाई इधर हम लोग एक लंबवत ले लेते हैं, लंब ले लेते हैं, ये मतलब एक इकाई बराबर दो सेंटीमीटर, तो दो सेंटीमीटर पे लेंगे, ठीक है। तो ये रहा दो सेंटीमीटर पे हम लोग अभी पहले इस प्रकार से खींच लेते हैं लंब, ठीक है।
अब हमें दो सेंटीमीटर पे लेना है तो जैसे एक इकाई ये है दो सेंटीमीटर पे तो इतना ही फैलाव तो रहेगा ना, इतना ही फैलाव रहेगा, ठीक है। तो इतना ही फैलाव पे हम लोग इसको यहाँ पर काट लेते हैं। तो अब देखिए ये जो बिंदु मिला इसका कुछ भी नाम दे सकते हैं, यहाँ पे ओ बी हुआ यहाँ पर, ठीक है, इस प्रकार से इसको हम लोग सी नाम दे सकते हैं यहाँ पर इस बिंदु को। अब ये सी हो गया तो अब इसको इसको मिला देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर अगर इसको मिला दें इस प्रकार से तो ये कुछ इस प्रकार से दिखेगा। अब देखिए ये रूट टू है, हमने यहाँ पर एक इकाई लिया है, ठीक है, तो रूट टू और ये एक, ये हो जाएगा root 3. इस प्रकार से ये जो होगा ओ सी जो होगा वो होगा root 3. अब हमें देखिए ये जो root 3 पता चल गया, तो अब यहाँ से डिस्टेंस मतलब इतना लंबाई को यहाँ से मिला देंगे इधर जो sankhya rekha पे जहाँ पे आएगा वो होगा root 3. जैसे कि देखिए ये root 3 कैसे हुआ वो भी हम लोग देखेंगे, अभी सिद्ध भी करना है यहाँ पर, क्योंकि ऐसे लिखने से काम नहीं चलेगा, ठीक है। ये रहा, तो इस प्रकार से हम लोग आएंगे मिलाते हुए इस प्रकार से, ठीक है। तो ये जो मिलेगा ये जिस बिंदु पे कटा यहाँ पे ये है root 3, ठीक है। तो ये root 3 हम लोग आसानी से दर्शा देंगे इस प्रकार से। इसका नाम कुछ भी दे सकते हैं पी क्यू, क्योंकि हम लोग अभी root 3 को दर्शा रहे हैं, तो इस प्रकार से। या फिर देखिए जैसे हमने यहाँ पे लंब डाला, डायरेक्ट हम लोग जैसे root 3 था ना, यहाँ पर भी एक लंब डालते फिर इसको इसको मिला देते तो वो भी होता, क्यों चूँकि यहाँ से यहाँ root 3 और एक इकाई यहाँ पे डालते तो इसी प्रकार से जैसे हमने अभी डाला एक और root 3 मिल रूट टू मिलकर root 3 हो जाता। वो कैसे होता देखिए, यहाँ पर अभी इस त्रिभुज में अगर देखें त्रिभुज ओ ए बी में, ठीक है, इसमें अगर देखें त्रिभुज ओ ए बी में, तो ये जो ओ बी है ना, ओ बी, ओ बी बराबर रूट टू तो है ये, ठीक है। या तो इसको निकाल के भी बता सकते हैं आप लोग, एक का स्क्वायर प्लस एक का स्क्वायर, ये ये है ना, एक का स्क्वायर बराबर ये रूट टू है ही, ठीक है। अब हम लोग ओ बी सी को देखें त्रिभुज ओ बी सी में, तो त्रिभुज अगर ओ बी सी में अगर हम लोग देखें तो यहाँ पर देखिए ओ बी जो है रूट टू है और ये जो बी सी है वो वन है। हमें ओ सी यहाँ पे दिखाना है root 3, तो ओ सी बराबर जो होगा आपका फार्मूला पाइथागोरस प्रमेय का जो फार्मूला होता है वो आप सभी को पता है क्या होता है। अगर यहाँ पर ये कर्ण है तो कर्ण को एच से रिप्रेजेंट करते हैं, तो कर्ण का जो स्क्वायर होता है वो अंडर, मतलब स्क्वायर नहीं, यहाँ पे कर्ण बराबर जो होता है वो होता है अंडर रूट लंब का स्क्वायर और प्लस आधार का स्क्वायर, ठीक है, यही फार्मूला होता है। तो यहाँ पर इसी फार्मूला का यूज करेंगे। तो ये जो है ओ सी है कर्ण है, और यहाँ पर ये जो है इस, इस प्रकार से ये लंब या फिर आधार भी हो सकता है, ठीक है। तो ये लंब अगर हम माने तो यहाँ पे रूट टू का स्क्वायर और प्लस में ये एक है, ठीक है, इसका स्क्वायर। अब देखिए यहाँ पर इसका स्क्वायर जो होगा वो कितना होगा, क्योंकि रूट टू का स्क्वायर जो है वो सिर्फ टू होगा, क्योंकि यह स्क्वायर से रूट कट जाता है, और प्लस वन का स्क्वायर जो है वन ही होता है, तो इस प्रकार से इसका जो हो जाएगा दो एक तीन root 3 आ जाएगा।
देख रहे हैं। तो इस प्रकार से ये जो है हमें ओ पी जो है, ओ पी बर यानी ओ सी बराबर इस प्रकार से मिला हमें root 3. तो यहाँ पर जो दिखा रहा है ना ये होगा root 3, ठीक है। तो इस प्रकार से हम लोग लिख सकते हैं ओ सी बराबर ओ पी, ये होगा root 3. तो इस प्रकार से हमने root 3 को रिप्रेजेंट किया, ठीक है।